पत्नी बेवफा निकली तो पति से बर्दाश्त नहीं हुआ और उसने Patna Junction को ही उड़ाने की धमकी दे डाली। सोमवार देर रात राजेश कुमार नामक व्यक्ति ने पटना पुलिस कंट्रोल रूम में फोन किया और Patna Junction को उड़ाने की धमकी दे डाली, जिसके बाद एकदम से माहौल अफरा तफरी का हो गया। पुलिस जांच करने लगी क्योंकि उसने ये भी कहा था फोन पर कि स्टेशन पर मौजूद पार्सल में और भी कई जगहों पर बम लगा दिया गया है। ये सुनते ही पटना स्टेशन पर पुलिस बल पहुंचती है और रात के 11 बजे से सुबह के 6 बजे तक जांच शुरू करती है। लगभग 6 घंटे तक ये सब कुछ हुआ है, जांच किया गया है। एक एक कोने कोने में पुलिस जाकर ये ढूंढ रही थी कि कहीं पर उसे बम मिल जाए, लेकिन 6 घंटे बाद जब कुछ भी हाथ नहीं लगा तब जाकर इस मामले की जांच की गई तो सच तो कुछ और ही निकला है। पूरा मामला क्या है आपको बताते हैं। अब नमस्कार, आप Janta Junction देख रहे हैं और मैं आपके साथ वंदना पांडे। सोमवार देर रात पटना कंट्रोल रूम में एक फोन आता है और फिर सामने से ये आवाज आती है कि पटना स्टेशन को हम उड़ा देंगे। तीन अलग-अलग नंबरों से Patna Junction के कंट्रोल रूम में ये फोन कॉल कर Patna Junction को उड़ाने की धमकी दी जाती है। तभी से एकदम से अफरा तफरी का माहौल हो गया। स्टेशन पर जांच शुरू कर दी गई, पुलिस बल स्टेशन पर पहुंचती है और चप्पा चप्पा जो स्टेशन का है वो छान मारती है। कई ट्रेनों को भी कुछ देर के लिए रोक दिया गया। तब जाकर इस मामले में जब छानबीन हुई तो मालूम पड़ा कि आरोपी युवक जिसने फोन किया था उसका नाम राजेश कुमार रंजन है, जो कि पहले CRPF का जवान रह चुका है। वहां से वो भाग गया और अब जाकर पहले उसने पटना के एक होटल में काम किया और अब सहरसा में एक हार्डवेयर दुकान में काम करता है। जांच की गई तो पता चलता है कि आरोपी राजेश कुमार रंजन की तीसरी पत्नी अपने प्रेमी संग भाग रही थी और उसे पटना स्टेशन पर रोकने की नीयत से यह सब कुछ प्लान किया गया। Patna Junction को बम से उड़ाने की धमकी की जांच कर अब व्यक्ति की गिरफ्तारी हुई है। तो ये मामला प्रेम प्रसंग और धोखा से जुड़ा हुआ निकला है, जिसे जानकर पुलिस भी दंग रह गई है। जी हाँ, जहां 6 घंटे तक इस रात के 11 बजे से लेकर सुबह तक ये जांच की गई, पूरा स्टेशन पर जो माहौल था वो एकदम गमगीन था। बावजूद उसके जब सच सामने आया तो पुलिस हैरान है। 29 मई की रात दस बजकर इक्यावन मिनट पर इस पूरा जो स्टेशन है वहां पर फोन आता है और स्टेशन को उड़ाने की धमकी देने वाला व्यक्ति अपनी तीसरी पत्नी के भागने की वजह से गुस्से में था और उसके एक फोन आने के बाद रेल परिसर में हड़कंप मच जाता है। रात के 11 बजे से लेकर सुबह के 4 बजे तक प्लेटफॉर्म नंबर 1 से 10 तक की जांच की जाती है, लेकिन जब पुलिस को कुछ भी नहीं मिला तब जाकर जिस नंबर से फोन किया गया था उस मोबाइल नंबर को ट्रेस किया जाता है, मोबाइल लोकेशन को ट्रेस किया जाता है, तब जाकर फोन करने वाले शख्स राजेश रंजन को पुलिस ने गिरफ्तार किया। जी हाँ, राजेश रंजन के बारे में पता चलता है तब पुलिस के द्वारा छापा मारा जाता है और इसकी गिरफ्तारी होती है। जिसके बाद मालूम हुआ कि जिस नंबर से राजेश ने फोन किया था वो उसकी पत्नी का था। मामला यहीं खत्म नहीं हुआ, बल्कि पुलिस के द्वारा जब गिरफ्तार आरोपी राजेश कुमार से पूछताछ की गई तो राजेश का कहना था कि उसकी पत्नी का एक प्रेमी है जिसका नाम चंद्र किशोर है और ये इसकी तीसरी पत्नी है और उसे भी जलालगढ़ बेमपुर पूर्णिया के रहने वाले व्यक्ति से प्यार हो गया। और जब इन दोनों के बारे में उसे पता चला तो पति पत्नी दोनों के बीच झगड़ा शुरू हुआ और फिर उसकी पत्नी चंद्र किशोर के साथ भाग गई। और अब उसे ही सबक सिखाने के लिए राजेश ने पटना कंट्रोल रूम में अपनी पत्नी के नंबर से फोन किया। बाकी अब आरोपी की गिरफ्तारी हो चुकी है। राजेश रंजन से लगातार पुलिस पूछताछ कर रही है, साथ ही वो ये बता रहा है कि उसकी पत्नी को भी ढूंढा जाए। तो अब इस पूरे मामले की पुलिस जांच कर रही है, उसमें अगर कोई अपडेट आती है तो आपको हम बताएंगे। तब तक आप उस पूरे मामले को किस तरीके से देखते हैं, क्या कुछ प्रतिक्रिया आपकी कमेंट सेक्शन में बताइए, वीडियो को शेयर कीजिए और बाकी खबरों के लिए बने रहें Janta Junction के साथ। कैमरे के पीछे थे विशाल और मैं थी आपके साथ वंदना। धन्यवाद।